नमस्कार, मैं गुंजन शर्मा और आप देख रहे हैं uvindianews. गणतंत्र दिवस की आज फुल ड्रेस रिहर्सल होनी है, जिसकी तैयारियां पूरी भी हो चुकी हैं। आज सुबह 10:30 बजे विजय चौक से परेड शुरू की गई, जो कर्तव्य पथ सी हेक्सागन, नेताजी सुभाष चंद्र बोस की प्रतिभा, तिलक मार्ग, बहादुर शाह जफर मार्ग, नेताजी सुभाष मार्ग होते हुए लाल किला पर समाप्त होगी। वहीं फुल ड्रेस रिहर्सल को देखते हुए दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने एडवाइजरी भी जारी कर दी है। इसके मुताबिक तिलक मार्ग, बहादुर शाह जफर मार्ग और सुभाष मार्ग सुबह 10:30 से यातायात के लिए बिल्कुल बंद रहेगा। इन मार्गों पर दोनों तरफ से वाहनों की आवाजाही परेड के वहां से आगे बढ़ जाने पर निर्भर करती है। तो आइए अब जान लेते हैं एडवाइजरी में क्या कुछ कहा गया है।
ड्रेस रिहर्सल समारोह के दौरान सभी स्टेशनों पर मेट्रो सेवाएं उपलब्ध रहेंगी। हालांकि एडवाइजरी के मुताबिक केंद्रीय सचिवालय और उद्योग भवन स्टेशनों पर सुबह 5 बजे से दोपहर 12 बजे तक चढ़ने और उतरने की अनुमति नहीं होगी। हालांकि अभी तक उत्तरी दिल्ली से नई दिल्ली रेलवे स्टेशन या पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन तक आवाजाही पर कोई प्रतिबंध नहीं है, लेकिन एडवाइजरी में लोगों से संभावित देरी से बचने के लिए अपनी यात्रा की रोजाना पहले से जाने को कहा गया है। इसके अलावा कुछ रास्तों पर सिटी बसों की आवाजाही पर भी रोक रहेगी। दिल्ली में 15 फरवरी तक paraglider, paramotor, hang glider, drone, quadcopter, गर्म हवा के गुब्बारे जैसी चीजों की उड़ानें प्रतिबंधित रखी गई हैं। ट्रैफिक पुलिस की ओर से एडवाइजरी का पालन करने और चौराहों पर तैनात कर्मचारियों के निर्देश का पालन करने की अपील भी की गई है। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में होने वाले मिलिट्री टैटू और ट्राइबल डांस प्रोग्राम को देखते हुए भी दिल्ली पुलिस ने ट्रैफिक एडवाइजरी जारी की है। सोमवार और मंगलवार को आयोजित होने वाले समारोह में 50,000 लोगों के जुटने की उम्मीद है। रक्षा मंत्रालय द्वारा आयोजित होने वाले इस समारोह में बड़ी संख्या में दर्शक, विभिन्न नागरिक, सैन्य, वीआईपी और गणमान्य लोग भी शामिल हो सकते हैं। दिल्ली पुलिस की एडवाइजरी में कहा गया है कि लोधी रोड से एड्रियूज फ्लाईओवर तक भीष्म पितामह मार्ग, लोधी रोड, मैक्स मुलर मार्ग, महर्षि रमन मार्ग, बिशप मार्ग, सुब्रमण्यम भारती मार्ग और लाला लाजपत राय मार्ग पर सुबह 11 से रात 9 बजे तक जाने से बचें। आपको कैसी लगी ये खबर हमें कमेंट कर अपनी राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।